Hello students, welcome to my YouTube channel. आज क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स के करंट इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर से MCQ questions, multiple choice questions, जो कि बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और इसे पूरा सॉल्व करने पर आपका पूरे चैप्टर का कॉन्सेप्ट जो है क्लियर हो जाएगा। तो आज हम कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चन करते हैं बेस्ड ऑन करंट इलेक्ट्रिसिटी। तो किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के पहले उससे संबंधित फार्मूला आपको आना चाहिए। तो इस चैप्टर का फार्मूला जो है एक बार ये आपके लिए लेकर आया हूँ, ये आप इसे रिवाइज कर लें। अब इसमें देख रहे होंगे कि लगभग एक से लेकर के बत्तीस ये कुल इन्हीं फार्मूले पर आधारित जो है इस चैप्टर से क्वेश्चंस जो है होते हैं। तो इसे आप गौर से जो है एक बार सभी फार्मूले को देख लेंगे और फिर इसके बाद क्वेश्चन सॉल्व करना शुरू करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है, एक राशि x व्यंजक epsilon naught L delta V upon delta T द्वारा व्यक्त की जाती है, जहां एप्सिलॉन not निर्वात की विद्युतशीलता है, एल लंबाई, डेल्टा we विभवांतर तथा डेल्टा टी समय अंतराल है। एक्स का विमीय सूत्र किस राशि का है? तो यह जो है धारा से संबंधित है, यानी यह वैद्युत धारा यानी धारा का, तो ऑप्शन डी सही होगा। अनुगमन वेग वीडी की विद्युत क्षेत्र ई पर निम्नलिखित में से कौन सी निर्भरता में ओम के नियम का पालन होता है? इसमें यह बताना है कि वीडी जो है किस तरह से इस पर निर्भर करती है। तो ऑप्शन है VD proportional E square, VD proportional E, VD proportional E power one by two और वीडी इक्वल्स टू नियतांक। तो इसमें जो है वीडी प्रोपोर्शनल ई इस पर जो है यह निर्भर करता है। क्वेश्चन नंबर थ्री, चालक की वोल्टता भी तथा धारा आई के बीच ग्राफ एक सरल रेखा है जो वाई अक्ष से थीटा कोण बनाती है, तो चालक का प्रतिरोध होगा। अब आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे? तो देखिए इस क्वेश्चन में, ये जैसे क्वेश्चन आपने लिया, इस क्वेश्चन में हम ये अगर चलिए ये मान लेते हैं कि ये भी है, ये जो है ये ले लिया आपने, ये भी हो जाएगा और ये हो जाएगा आई। तो अगर हम इधर आई दिखाएं और इधर जो है भी दिखाएं, तो ये कह रहा है कि ग्राफ जो है ग्राफ ऐसे जाएगा और यह वाई अक्ष के वाई अक्ष से थीटा कोण बनाता है, वाई अक्ष से, तो ये कोण ये कोण थीटा हो जाएगा। ठीक है, जब ये कोण थीटा हो जाएगा तो इसमें क्या है, ये V को इधर दिखाएँगे और I को इधर दिखाएँगे, तो स्लोप क्या होता है, स्लोप जो है ये स्लोप होता है इसका tan theta. तो tan theta equals to यहां से अगर हम ये देखते हैं, जैसे मान लीजिए कि ये डैश है तो थीटा डैश देखते हैं तो ये क्या आ जाएगा, V अपान आई आ जाएगा। तो V अपान आई जो है क्या होता है, R होता है। तो यहां पर अगर V जो है, V को अगर हम यहां दिखाते हैं और I को यहां दिखाते हैं तो इस कोण पर tan theta बराबर V अपान आई, इसका मतलब ऑप्शन ए सही होगा। प्रतिरोध R का विमीय सूत्र, R का विमीय सूत्र, तो R के लिए फार्मूला क्या होता है, आपने पढ़ा है कि R बराबर V अपान I। V क्या होता है, V होता है W अपान Q और ये है I। अब W बराबर होता है बल गुणे विस्थापन F into D और ये नीचे आ गया आपका Q और इंटू I। F क्या है, F है M L T minus two और D हो गया L और Q बराबर I into T, तो Q बराबर I into T से हो गया ए टी और I का हो गया ये A। अब ये वन के सामने आ गया M L, एक यहां से और एक यहां से, तो ये हो गया टू टी माइनस टू यहां पर है और ये ऊपर जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो M L two T minus three और ए का नीचे स्क्वायर हो गया तो ऊपर जाएगा तो माइनस टू हो जाएगा। तो इस तरह से M L two T minus three और ए माइनस टू ये बन जाएगा। और ये देख रहे हैं कि कौन सा है, option A. Question number five, N समान प्रतिरोधक पहले श्रेणी क्रम में उसके पश्चात समांतर क्रम में जोड़े जाते हैं, अधिकतम एवं न्यूनतम प्रतिरोधों का अनुपात होगा। अब यहां देखिए श्रेणी क्रम में है और समांतर क्रम में है, तो अगर श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं, श्रेणी क्रम में, तो श्रेणी क्रम में मान लीजिए कि जो है ये आपने ले लिया आर एस, चलिए ये ले लिया आपने आर एस, तो आर एस बराबर क्या करेंगे, R plus R plus R, इस तरह से जोड़ते जाएंगे कितने बार तक, एन टाइम्स, यानी एन बार आप जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा एन इंटू are. इसी तरह से जब पैरेलल का होगा तो पैरेलल में हम क्या जोड़ते हैं, ये ऐसे निकालेंगे एक बटा आर पी, तो एक बटा आर प्लस एक बटा आर और ये इस तरह से डॉट डॉट कितने बार, एन बार, तो ये हो जाएगा एन अपान आर, और आरपी की वैल्यू हो जाएगी आर अपान एन। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि अधिकतम एवं न्यूनतम, तो अधिकतम सीरीज में होगा, तो अधिकतम जब सीरीज में होगा तो ये हो गया आपका आर एस और न्यूनतम आरपी ये बनेगा। तो आर एस का मान हो गया एन आर और आर, आरपी का मान हो गया आर बाई एन, तो आर से आर कट जाएगा, ये हो जाएगा एन स्क्वायर, यानी ऑप्शन होगा डी। ए एल तथा जर्मेनियम, मैंने एल्युमिनियम तथा जर्मेनियम के एक टुकड़े को टी वन केल्विन से टी टू केल्विन तक ठंडा किया जाता है, तो प्रतिरोध क्या होगा? तो आपको पता है कि ठंडा किया जा रहा है, यानी टेम्परेचर क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो एल्युमिनियम मेटल है, मेटल का टेम्परेचर ताप बढ़ने के साथ बढ़ता है, तो ताप घटाएँगे तो क्या होगा, घटेगा, यानी एल के लिए घटेगा। तो एल के लिए घटेगा तो आप चारों में से देख रहे हैं कि पहला है। और जर्मेनियम क्या है, जर्मेनियम जो है अर्धचालक है, और अर्धचालक का ताप बढ़ाने पर, ताप बढ़ाने पर प्रतिरोध घटता है। तो जब यहां पर अगर घटाते हैं तो प्रतिरोध क्या होगा, बढ़ेगा, यानी एल्युमिनियम का घटेगा और जर्मेनियम का बढ़ेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, एक धातु के तार को खींचकर उसकी त्रिज्या में एक परसेंट की कमी की जाती है, तार के प्रतिरोध में कितना परिवर्तन होगा? तार के प्रतिरोध में कितना परिवर्तन होगा? तो इस क्वेश्चन में आप क्या लगाएंगे, आप जो है इसमें कह रहा है कि जो आर है, आर का मान जो है यह आर से एक परसेंट कम होता है, तो इसका मतलब हो गया कि आर माइनस एक बटा सौ आर, यानी ये आर डैश निकाल लेते हैं नया वाला, तो ये हो जाएगा आर यानी निन्यानवे आर, निन्यानवे आर बटा सौ, निन्यानवे आर बटा सौ। अर्थात यहां से अगर हम ये निकाल लें कि आर अपान आर डैश बराबर सौ बटा निन्यानवे, तो ये हो गया वन पॉइंट जीरो वन, ये आर अपान आर डैश का मान मिल गया। ठीक है, अब इस तरह से जो फार्मूला होता है उस फार्मूले में अगर हम वैल्यू पुट करेंगे तो ये फार्मूला जो है हमारा, ये आर डैश बटा आर बराबर एन स्क्वायर हो जाता है, तो एन स्क्वायर हो जाएगा, तो यहां पर इसको आप ए एल बराबर ए डैश एल डैश से इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आपका One point zero one into one point zero one N का स्क्वायर। और जब ये प्रतिशत निकालेंगे तो प्रतिशत के लिए होता है ना आर डैश बटा आर माइनस वन और इंटू हंड्रेड, तो ये मल्टीप्लाई करेंगे तो one point zero two zero one और माइनस वन और इंटू हंड्रेड आएगा। तो इस तरह से इसकी जो वैल्यू है यह 2.01% आएगी। तो इसमें आप देख रहे हैं कि एग्जैक्ट किसमें है, 2 है, तो इसका मतलब हो गया कि इसका ऑप्शन जो है यह कौन सा होगा, 2% की वृद्धि होगी। जूल के नियमानुसार यदि प्रतिरोधकता रो के चालक पर आरोपित विभवांतर नियत है, विभवांतर नियत है, तो चालक में उत्पन्न ऊष्मा समानुपाती होगी, किसके समानुपाती होगी? तो फार्मूला क्या यूज करेंगे आप इसमें, देखिए H के लिए फार्मूला होता है H बराबर V square upon R, V नियत है ना, तो V square upon R, और R की वैल्यू क्या होती है, R की वैल्यू होती है रो एल अपान ए। यहां पर सबको अगर हम कांस्टेंट कर दें तो आप ये देखेंगे कि ये वैल्यू मिल जाएगी H proportional one by rho. तो ऑप्शन कौन सा सही होगा, ऑप्शन होगा ए। क्वेश्चन नंबर 9, ताप दीप्त बल्बों को बनाने में यह ध्यान रखा जाता है कि उनके फिलामेंट का प्रतिरोध ताप बढ़ने पर बढ़ता है। यदि कमरे के ताप पर 100 वाट, 60 वाट तथा 40 वाट बल्बों के फिलामेंट के प्रतिरोध क्रमशः आर हंड्रेड, आर सिक्सटी तथा आर फोर्टी हो तो इनमें कौन सा सही संबंध है? तो सबसे पहले तो आप जानिए कि प्रतिरोध क्या होंगे। तो आर का जो मान होता है, आर का मान कितना होता है, आर बराबर होता है we square बटा पी, यानी जिसका पावर कम होगा उसका रेजिस्टेंस ज्यादा होगा। तो इस तरह से आप ये कह सकते हैं कि R forty is greater than R sixty is greater than R hundred होगा। आर फोर्टी का मान सबसे अधिक है, आर फोर्टी का मान सबसे अधिक है। और तो अगर आप इसका रेसिप्रोकल कर दें तो रेसिप्रोकल कर देंगे तो क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल करें अगर एक बटा, तो एक बटा करेंगे तो उल्टा हो जाएगा ना, एक बटा कर देंगे तो उल्टा हो जाएगा, तो ये बन जाएगा एक बटा आर फोर्टी Is less than एक बटा R sixty is less than एक बटा आर हंड्रेड. अब देखिए, ये जो बड़ा वाला साइन है, इसका मुँह अगर हम जो है लेफ़्ट कर दें तो ये उल्टा लिख करके आ जाएगा। तो इस तरह से ये बन जाएगा डी ऑप्शन, ये जो है डी ऑप्शन सही हो जाएगा इसका। क्वेश्चन नंबर टेन, एक फ्यूज के लिए क्या महत्वहीन है, मतलब किसका इंपॉर्टेंस नहीं है? तो विशिष्ट प्रतिरोध का इंपॉर्टेंस है, त्रिज्या, तार प्रतिरोध उसका घटेगा बढ़ेगा, प्रवाहित होने वाली धारा, प्रवाहित होने वाली धारा इस पर भी निर्भर करता है, लंबाई पर निर्भर नहीं करता है। जिस तरह से इसका आंसर हो जाएगा कि इसमें लंबाई जो है महत्वहीन है। ग्यारह, दो बल्बों P1 वाट भी वोल्ट तथा P2 वाट भी वोल्ट को समांतर क्रम में जोड़ा गया है, तब कुल शक्ति होगी। तो कुल शक्ति जो है यह है P1 plus P2, यानी दोनों का सम हो जाएगा। विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक है, विशिष्ट प्रतिरोध का मात्रक है, क्या मात्रक होता है? तो आप ये पढ़े हैं ना कि ये होता है आर बराबर रो एल अपान ए, तो रो बराबर, रो बराबर हो गया R A upon L, R का हो गया ओम, इसका हो गया मीटर स्क्वायर और इसका हो गया मीटर, एक मीटर से ये कट गया तो क्या बन गया ओम इंटू मीटर। तो ये आपका ऑप्शन हो गया ए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एक प्राथमिक सेल का विद्युत वाहक बल 2.4 वोल्ट है। इस सेल को जब लघुपथित कर देते हैं, मतलब कि कैपिटल आर का मान जीरो, तो चार एम्पियर की वैद्युत धारा प्रवाहित होती है। सेल का आंतरिक प्रतिरोध है, तो सेल का आंतरिक प्रतिरोध क्या होगा? इसके लिए आप सेल से धारा निकालेंगे तो I बराबर होता है E upon R plus R, तो I equals to E upon R हो जाएगा, यानी R बराबर E अपान I, और यहाँ वैल्यू पुट कर दीजिए तो ये हो गया आपका दो दशमलव चार बटा चार, तो चार छक चौबीस दशमलव छह ओम, और ये हो गया आपका option D. Question number fourteen, एक इलेक्ट्रॉन वृत्ताकार कक्षा में six into ten to the power fifteen चक्कर प्रति सेकंड की दर से घूमता है, तो लूप में धारा होगी, यानी इसमें आपको फाइंड करना है धारा, तो धारा कितनी होगी ये आपको फाइंड करना है। तो धारा कैसे निकालेंगे?
इसमें जो है आई बराबर क्या होता है? क्यू अपान टी होता है। आई का मान आई बराबर क्यू बटा टी और क्यू बराबर एन ई अपान टी। अब यहाँ पर वैल्यू पुट करते हैं। तो एन कितना है? एन कितने चक्कर लगा रहे हैं? तो एक चक्कर के लिए धारा ई बाई टी है तो एन चक्कर के लिए एन ई बाई टी होगा। तो एन का मान हो जाएगा, एन का मान six into ten to the power fifteen और ई का मान one point six ten to the power minus nineteen upon per second है तो वन। अब इसका गुणा कर दीजिए तो सोलह छक्का छियानवे ये हो गया और उन्नीस में से चार पंद्रह गया तो माइनस चार। अब इसको आप लिख सकते हैं zero point nine six into ten to the power minus three और माइनस थ्री क्या हो गया? मिली हो गया। तो इस तरह से हो गया zero point nine six milli ampere. कौन सा ऑप्शन होगा? Option A. Question number पंद्रह, किसी तार का प्रतिरोध 500 ओम है, इसकी वैद्युत चालकता होगी। तो वैद्युत चालकता के लिए क्या सूत्र होता है? वैद्युत चालकता में आप जानते हैं कि इसको लिखते हैं हम किससे? सूत्र देख लीजिएगा आप इसमें। तो G बराबर है, होता है एक बटा आर, G बराबर एक बटा आर, तो एक बटा पांच सौ हो गया, तो एक बटा पांच सौ हो गया, तो ये आपका अगर भाग देंगे तो कितना आ जाएगा? शून्य दशमलव शून्य शून्य दो, और आर नीचे है तो ओम का इनवर्स। कौन सा ऑप्शन मिला? ऑप्शन ए। तो पंद्रह का ऑप्शन ए सही है। सोलह, एक तांबे के तार को खींचकर एक परसेंट लंबाई में वृद्धि कर दी जाए तो प्रतिरोध में परिवर्तन होगा। कितना परिवर्तन होगा? तो इसे आप सॉल्व करते हैं ना, किस तरह से सॉल्व करते हैं, ये देखिए। इसमें सबसे पहले तो आप एल डैश निकालेंगे, तो एल डैश बराबर एल प्लस एक परसेंट है, तो एक परसेंट है तो एक बटा सौ एल, यानी ये हो गया आपका एक सौ एक एल बटा सौ, यानी एक दशमलव शून्य एक। अब ए एल बराबर होता है ए डैश एल डैश, तो एल डैश बटा एल बराबर ए बटा ए डैश, और इसका मान हो गया 1.01। तो इस तरह से R upon R dash, R upon R dash का मान जो है, यानी आर डैश अपान आर का मान यहां पर आपको मिल जाएगा एन का स्क्वायर, यानी 1.01 का स्क्वायर, तो ये 1.0201 आ जाएगा। अब इसका परसेंटेज निकालना है, तो परसेंटेज कैसे निकालते हैं? परसेंटेज निकालने के लिए आप लिखते हैं ना कि आर डैश बटा आर माइनस वन और गुणे सौ। तो इस तरह से ये one point zero two zero one minus one और गुणे सौ। तो ये आ जाएगा two point zero one percent. तो दो परसेंट की वृद्धि होगी। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। एन समान प्रतिरोधक पहले श्रेणी क्रम में और उसके पश्चात समांतर क्रम में जोड़े जाते हैं। अधिकतम तथा न्यूनतम प्रतिरोधों का अनुपात ज्ञात करिए। तो ये हो जाएगा एन स्क्वायर। 40 वाट तथा 60 वाट के दो बल्ब 220 वोल्ट की लाइन से जोड़े जाते हैं। उनके प्रतिरोधों में अनुपात होगा। प्रतिरोधों में अनुपात। तो भी और पावर में क्या संबंध होता है? भी और पावर में क्या संबंध होता है? तो आप जानते हैं कि R बराबर भी स्क्वायर बटा P होता है, ठीक है? तो इस तरह से ये हो जाएगा आपका आर फोर्टी बटा आर सिक्सटी और इसकी वैल्यू हो जाएगी भी स्क्वायर बटा चालीस आर चालीस के लिए, और ये हो जाएगा इसका साठ बटा भी स्क्वायर। तो ये भी स्क्वायर से भी स्क्वायर कट गया, ज़ीरो से ज़ीरो कट गया, छह बटा चार माने तीन बटा दो, तो अनुपात इसका हो जाएगा तीन बटा दो। उन्नीस, एक धातु के तार को खींचकर उसकी त्रिज्या में एक परसेंट की कमी की जाती है तो तार के प्रतिरोध में कितना परिवर्तन होगा? तो आर का मान जो है एक परसेंट कम कर दिया गया, जब एक परसेंट कम कर दिया गया तो आर डैश बराबर R minus one percent of R, तो ये zero point nine nine R मिलेगा। तो आर अपान आर डैश का मान निकाल करके और फिर इसे हम सॉल्व कर लेंगे तो ये भी आ जाएगा दो परसेंट की वृद्धि, क्योंकि त्रिज्या में कमी करेंगे तो तार पतला होगा, तार की लंबाई बढ़ेगी और तार की लंबाई बढ़ेगी तो प्रतिरोध बढ़ेगा। क्वेश्चन नंबर बीस, एक बेलनाकार चालक में विशिष्ट प्रतिरोध एवं विशिष्ट चालकता का गुणनफल निर्भर करता है। तो विशिष्ट प्रतिरोध क्या होता है? विशिष्ट प्रतिरोध को आप लिखते हैं रो से। विशिष्ट चालकता, विशिष्ट चालकता होता है सिग्मा, और सिग्मा बराबर क्या होता है? सिग्मा बराबर भी होता है एक बटा एक बटा रो। तो जब एक बटा रो होता है तो ये रो से रो क्या हुआ, कट गया, बराबर वन आ गया। इसका मतलब क्या हुआ कि इसका गुणनफल जो है नियत हो गया। गुणनफल नियत हो गया तो किसी में किसी पर निर्भर कर रहा है नहीं, तो इसमें से कोई नहीं, अर्थात इसका ऑप्शन होगा डी।
विशिष्ट चालकता का मात्रक, विशिष्ट चालकता का मात्रक, तो विशिष्ट चालकता किसे कहते हैं? आपने देख लिया अभी कि सिग्मा बराबर एक बटा रो, और रो का क्या होता है? ओम इंटू मीटर। तो जब ये ऊपर ले जाएँगे तो क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा ओम इनवर्स मीटर इनवर्स, यानी ohm inverse metre inverse, option C. Zero kelvin ताप पर शुद्ध अर्धचालक है, क्या है? अर्धचालक, तो अर्धचालक जो है यह फुल्ली इंसुलेटर है, वैद्युत रोधी। क्वेश्चन नंबर 23, यदि इलेक्ट्रॉन का अपवाह वेग वीडी तथा वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई हो तो निम्नलिखित में से कौन सा संबंध ओम के नियम का पालन करता है? वीडी बराबर नियतांक, VD proportional E, VD proportional root E, VD proportional E square. तो कौन सा काम करेगा? तो कुछ फार्मूला इससे संबंधित होगा तभी तो आप लगाएँगे। तो J बराबर क्या होता है? J बराबर, J बराबर होता है सिग्मा इंटू ई होता है, और J बराबर आई अपान ए भी होता है, J बराबर आई अपान ए, तो I upon A, I upon A से अगर हम यहां पर वैल्यू रख दें तो N E A V D और अपान ए, ए से ए कट गया तो एन ए वी डी हुआ। अब देखिए बाकी चीज से तो हमको यहां पर जरूरत है नहीं, तो वी डी ये इसके प्रोपोर्शनल हो गया, तो वी डी प्रोपोर्शनल ई, तो ऑप्शन कौन सा सही हो गया इसका? बी ऑप्शन हो गया। क्वेश्चन नंबर 24, 50 ओम प्रतिरोध के धात्विक तार को खींचकर उसकी लंबाई दो गुनी कर देते हैं, उसका नया प्रतिरोध है, क्या होगा नया प्रतिरोध? तो नया प्रतिरोध के लिए आपने क्या पढ़ा हुआ है? आप पढ़े हुए हैं कि आर डैश बराबर, आर डैश बराबर N square into R. N का मान कितना हो गया? एन का मान, एन का मान हो गया टू, तो टू का स्क्वायर और इंटू are यानी फोर इंटू आर, आर का मान है पचास, पांच चौको बीस, दो सौ। तो कौन सा ऑप्शन हो गया? Option D.
अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 दो प्रतिरोध आर तथा 2R एक वैद्युत परिपथ में समांतर क्रम में जुड़े हैं। समांतर क्रम, ध्यान दीजिएगा। आर तथा 2R में उत्पन्न ऊष्मीय ऊर्जा का अनुपात होगा। क्या अनुपात होगा? तो अनुपात जो है, इसका कैसे निकालेंगे आप? H बराबर क्या होता है? इसको नीचे लिख रहा हूँ। H बराबर होता है V square by are तो पहले के लिए H1 बराबर हो जाएगा V square V square बटा आर वन होगा। अब दूसरे के लिए क्या हो जाएगा? H बराबर, दूसरे के लिए हो जाएगा H2 बराबर V square बटा are to हो जाएगा। अब आपको निकालना है H1 बटा H2 क्या मिलेगा? ये मिल जाएगा V square बटा आर वन गुणे are to बटा we square. ये तो इससे कट जाएगा तो मिल जाएगा are to बटा आर वन. Are to कितना है? Are to है टू are और आर वन कितना है? आर है। तो अब ये आर से आर कट गया, क्या मिला? टू is to one. ये पच्चीस का है सोल्यूशन तो ये हो जाएगा आपका two is to one. Question number छब्बीस। एक 220 वोल्ट 100 वाट का बल्ब 110 वोल्ट की सप्लाई से जुड़ा है। बल्ब में व्यय होने वाली शक्ति, पावर होगा, कितना होगा? तो क्या क्या दिया है? इस क्वेश्चन में आप देख रहे हैं कि यहाँ पर यह दिया है भी, ये दिया है भी, ये दिया है इसका वाट, पावर, और ये नई सप्लाई है भी डैश। तो इन दोनों से पहले हम आर निकाल लेंगे। तो इन दोनों से जब आर निकालेंगे तो आर बराबर भी स्क्वायर बटा पी। तो ये गुणा करेंगे तो 220 गुणे 220 और बटा 100, एक दो ज़ीरो इससे कट जाएगा, 22 का हो जाएगा चार सौ चौरासी ओम। अब 110 वोल्ट की सप्लाई से पावर निकालना है, तो अब जो न्यू पावर है ये P dash बराबर we square बटा आर. भी का मान 110 गुणे 110 बटा आर चार सौ चौरासी, ग्यारह दहा में इतना, और ये ग्यारह से काटेंगे तो ग्यारह चौक चौवालीस, ग्यारह चौक चौवालीस, फिर ये दस कटेगा, ग्यारह चौक चौवालीस, ये दो कटेगा, दो पचे दस, और ये फिर दो से कट जाएगा, ये पांच, यानी ये हो गया पच्चीस वाट। तो ऑप्शन कौन सा बना? सी ऑप्शन बना।
कार्बन प्रतिरोधक के प्रतिरोध का मान 24 गुणे दस की घात छह प्लस माइनस पांच परसेंट है। इसे देख रहे हैं बाएं से दाईं दिशा की ओर। अब ये बताना है कि इसका कौन सा कलर कोड होगा। तो इस कलर कोड के लिए आपने क्या पढ़ा है? इस कलर कोड के लिए आपने पढ़ा है, अगर आपको कुछ याद आ रहा हो तो देखिए, आपने पढ़ा है B B Roy, B B Roy of Great Britain has very good wife, ये पढ़ा है। तो ये हो गया zero one two three four five six seven eight और ये नाइन। तो अब ये देखिए दो चार है तो दो के लिए क्या बनेगा? दो के लिए रेड हो गया, दो के लिए रेड हो गया। चार के लिए क्या होगा? चार के लिए येलो होगा, तो ये येलो हो गया। ये मल्टीप्लायर छह है तो छह के लिए क्या बनेगा? ब्लू बनेगा, ठीक है, ये ब्लू बना। फिर ये टॉलरेंस है तो ये गोल्डन, सिल्वर और नो कलर होता है, तो ये गोल्डन कलर होगा। तो रेड, येलो, ब्लू और गोल्डन, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। इसी तरह से 28 का है, किसी कार्बन प्रतिरोधक सैंतालीस प्लस माइनस चार दशमलव सात किलो ओम की पहचान के लिए आपको वर्ण कोड बना। तो फोर सेवन के लिए क्या बनेगा? फोर सेवन के लिए आप निकालेंगे तो ये हो जाएगा येलो, इसके बाद वायलेट और ऑरेंज। अब ये जो परसेंट वाला है ना, परसेंट वाले के लिए आप देखेंगे कि ये हो जाएगा आपका 4.7 अपान सैंतालीस किलो ओम। तो इसको जब परसेंट बनाएंगे ना तो ये आ जाएगा 10%। तो इसका मतलब है कि 10% चांदी के लिए होता है।
Question number twenty nine, question number twenty nine में है कि एक 24 ओम प्रतिरोध वाले तार को एक समबाहु त्रिभुज के रूप में मोड़ा जाता है, किन्हीं दो किनारों के बीच प्रभावी प्रतिरोध है, क्या होगा? 24 ओम का प्रतिरोध है और उसे जो है समबाहु त्रिभुज बनाया गया है। इसका मतलब हो गया कि ये हो गया समबाहु त्रिभुज। इसमें जो प्रतिरोध है, ये प्रतिरोध है, ये प्रतिरोध है, तो ये बंट जाएगा तीन भाग में, तो ये हो जाएगा 8 ओम, ये भी 8 ओम और ये भी 8 ओम। अब इसमें अगर हम नाम दे दें ए, ये बी और ये सी, तो क्या कर रहा है, किन्हीं दो किनारों के बीच, जैसे मान लीजिए अगर ए बी के बीच निकालना है तो ए बी के बीच निकालना है तो 8 और 8 16, ऊपर का ए बी के ऊपर ये 16 हो गया और ये 8 हो गया, तो इसका मतलब हो गया कि आर ए बी बराबर प्रोडक्ट अपान सम समानांतर में हो गया। जब समानांतर में हो गया तो प्रोडक्ट अपान सम, तो ये हो गया आपका सोलह गुणे आठ बटा चौबीस, आठ त्रिक के चौबीस, ये हो गया हमारा सोलह बटा तीन ओम। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि इसका ऑप्शन डी सही होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी, इस क्वेश्चन नंबर थर्टी में है कि एक बैटरी जिसका वैद्युत वाहक बल पांच वोल्ट है, वैद्युत वाहक बल पांच वोल्ट है, इसका मतलब है कि ये हो गया ई। आंतरिक प्रतिरोध, आंतरिक प्रतिरोध हो गया स्मॉल are. एक बाहरी प्रतिरोध से जुड़ी है। यदि परिपथ में धारा, परिपथ में धारा ये आई चार दशमलव चार एम्पियर हो तो बैटरी की टर्मिनल वोल्टता है, टर्मिनल वोल्टता क्या होगी? तो टर्मिनल वोल्टता के लिए क्या होता है, इसमें हम यूज करते हैं ना कि V बराबर E minus I R. E का मान है पांच वोल्ट, I zero दशमलव चार एम्पियर और आर का मान है दो। तो इस तरह से हो गया पांच और ये चार दूना आठ। अब इसको घटा देंगे तो ये मिल जाएगा चार दशमलव दो वोल्ट। तो इसका ऑप्शन होगा डी। क्वेश्चन नंबर इकतीस, असमान अनुप्रस्थ काट वाले एक धात्विक चालक में से एक स्थिर धारा प्रवाहित होती है। जो राशि या राशियां चालक की लंबाई के अनुदिश स्थिर है या हैं, वह या वे है या हैं। अब इसमें आप ये देख रहे हैं कि चार ऑप्शन दिए गए हैं। इस चार ऑप्शन में से आपको बताना है कि कौन सा उस पर निर्भर नहीं करता है। तो देखिए आई का मान क्या होता है, आई बराबर होता है N E A V D. तो यहां से ए और वी डी, ए और वी डी में क्या संबंध मिला, इसमें संबंध मिला कि V D proportional one upon A. इसी तरह से होता है कि J equals to sigma E, okay, और ये बराबर आई अपान ए। तो यहां से ये मिल गया आपको E proportional one upon A, अर्थात वीडी और ई ये दोनों ही जो है क्रॉस सेक्शन एरिया पर निर्भर करते हैं। इसका मतलब है कि इसमें सिर्फ जो है वन यानी आई, आई जो है यह स्थिर होगी। तो आई स्थिर होगी तो इसका मतलब हो गया कि इसमें ऑप्शन डी होगा।
क्वेश्चन नंबर बत्तीस, चार दशमलव दो ओम का प्रतिरोध बनाने के लिए अड़तालीस गुणे दस की घात माइनस आठ ओम मीटर विशिष्ट प्रतिरोध वाला कितना लंबा तार चाहिए? व्यास दिया गया है दशमलव चार मिलीमीटर। तो ये हो गया आर का मान, ये रो का मान हो गया। इसके बाद एल जो है यह बताना है, व्यास दिया है तो इसको बदल देते हैं, तो दशमलव चार और गुणे दस के घात माइनस तीन मीटर, यानी चार गुणे दस के घात माइनस चार मीटर हो जाएगा। अब देखिए, अब जो फार्मूला होता है, फार्मूला होता है आर बराबर रो एल अपान ए, तो इससे एल बराबर आपको मिल जाएगा आर ए अपान रो, और इसमें सब वैल्यू पुट कर दीजिए। आर का मान है चार दशमलव दो और ए का मान हो गया पाई आर स्क्वायर, तो pi D square by four, तो पाई डी स्क्वायर, तो डी का स्क्वायर हो गया फोर का square into ten to the power minus आठ और बटा रो, रो का मान हो गया अड़तालीस और गुणे दस की घात माइनस आठ। अब इसे आप सिंप्लीफाई कर लीजिए तो ये आ जाएगा एक दशमलव एक मीटर, यानी इसका ऑप्शन होगा ए। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, जब दशमलव एक मीटर लंबे तार के सिरों के बीच पांच वोल्ट का विभवांतर लगाया जाता है तो इलेक्ट्रॉनों की अफवाह चाल मतलब वीडी दो दशमलव पांच गुणे दस के घात माइनस चार मीटर प्रति सेकेंड है। यदि तार में इलेक्ट्रॉन घनत्व आठ गुणे दस घात अट्ठाईस पर मीटर क्यूबिक है तो पदार्थ की प्रतिरोधकता इसके निकट है, यानी आपको बताना है कि इसमें रो का मान क्या होगा। तो रो का मान निकालने के लिए आपको इसमें क्या इस्तेमाल करना होगा, देखिए क्या क्या दिया है। एल दिया है, ये जो है तार की लंबाई दिया है एल, ये विभवांतर दिया है भी, ये वीडी दिया है, ओके, और ये क्या दिया है, ये दिया है इलेक्ट्रॉन डेंसिटी एन। तो इस तरह से हम ये देख रहे हैं कि यहां पर इलेक्ट्रॉन घनत्व के रूप में आपको फाइंड करना है। तो देखो फार्मूला क्या आप यूज करोगे, J बराबर होता है एन ई वी डी,
एन ई तो आई यूज़ करिए। I equals to N E A V D और ये किसके बराबर होता है? V बटा आर. तो जब V बटा आर होता है तो इसको अगर हम सिंप्लीफाई और करें तो V बटा और ये रो एल अपान ए, इससे जो है रो की जो वैल्यू है ये रो इक्वल्स टू आ जाएगा V upon N E V D और एल। ठीक, अब इसे आप सिंप्लीफाई कर लीजिए। सिंप्लीफाई करेंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी एक दशमलव छह गुणे दस की घात माइनस पांच ओम मीटर, यानी ऑप्शन होगा डी। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, यदि एन, ई, टाउ और एम एक इलेक्ट्रॉन के क्रमशः इलेक्ट्रॉन घनत्व, आवेश, विश्रांति काल और द्रव्यमान दर्शाएँ तो एल लंबाई और ए अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल वाली तार का प्रतिरोध है। देखिए इसमें से कौन सा होगा, टिक तो हमने लगा दिया, लेकिन ये आएगा कैसे? तो आपने फार्मूला कुछ पढ़ा है, चलिए नहीं पढ़े हैं तो देखिए, ये होता है आर बराबर रो एल अपान ए होता है। रो का मान क्या होता है? रो का मान होता है M upon N E square tau और एल अपान ए। तो क्या मिल गया? M L upon N E square tau A. दिखा ऑप्शन, तो ऑप्शन ए सही होगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, एक एक्स किरण ट्यूब पर लगाया गया विभवांतर पांच किलो वोल्ट है और इसमें प्रवाहित होने वाली धारा तीन दशमलव दो मिली एम्पियर है। प्रति सेकंड लक्ष्य से टकरा रहे इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज्ञात करनी है आपको। तो क्या क्या दिया है? दिया है इसमें ये धारा है, ये आई का मान है, इलेक्ट्रॉनों की संख्या निकालना है मतलब कि एन, और प्रति सेकंड है तो इसका मतलब भी हो गया कि टी का मतलब टी एक सेकंड है। तो फार्मूला क्या होता है? फार्मूला होता है Q बराबर एन ई। तो एन से एन क्या हो जाएगा? एन बराबर Q बटा ई। Q का मान, Q का मान I into T और बटा ई। I दिया है तीन दशमलव दो मिली एम्पियर, तो दस घात माइनस तीन हो गया, इंटू टी एक सेकेंड बटा ई एक दशमलव छह गुणे दस घात माइनस उन्नीस। अब इसको सिंप्लीफाई करिए तो सोलह दूना बत्तीस और उन्नीस में से तीन जाएगा सोलह, अर्थात ये मिल जाएगा आपको equals to two into ten to the power six, sixteen, यानी दो गुणे दस घात सोलह।
क्वेश्चन नंबर छत्तीस, एक चालक में धारा आई समय t के साथ I बराबर two T plus three T square के अनुसार परिवर्तित होती है, जहाँ I ampere में है और t second में। T बराबर दो सेकंड से t बराबर तीन सेकंड के दौरान चालक के किसी भाग में से प्रवाहित होने वाला वैद्युत आवेश है। क्वेश्चन थोड़ा मुश्किल है, तो इसमें आप देखें क्या करेंगे। आई दिया है, ये आई दिया है, आपको Q पूछ रहा है, तो Q बराबर I into T होता है, Q बराबर I into T होता है। तो यहाँ से हम ये निकाल सकते हैं कि Q बराबर ये जीरो से लेकर के T तक और I dt। अब यहाँ पर आप देखिए जीरो से लेकर के T, I का मान है two T plus three T square और dt। अब इसमें अगर इसको सिंप्लीफाई करें तो ये क्या मिलेगा, ये मिल जाएगा आपको two T square by two plus three T cube बटा, और इसकी लिमिट लग जाएगी कहाँ से कहाँ तक, लिमिट इसकी लग जाएगी दो से लेकर के तीन सेकेंड तक। तो इसको आप इनिशियल दो कर लीजिए और इसको तीन कर लीजिए। तो अब ये टू से तो टू कट गया, ये थ्री से थ्री भी कट गया, तो अब ये यहाँ पर मिला T square plus T cube, T square plus T cube, और ये लिमिट लगेगी दो से लेकर के तीन तक। अब देखिए, अब इसमें इसकी वैल्यू हम सिंप्लीफाई करें तो ये Q बराबर हो जाएगा t का स्क्वायर है तो तीन का स्क्वायर माइनस दो का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर माइनस दो का स्क्वायर प्लस तीन का क्यूब माइनस दो का क्यूब, तो तीन तिरिक नौ, नौ में से दो गया, नौ में से चार गया पांच, और तीन तिरिक नौ तीन सत्ताईस, सत्ताईस में से आठ गया तो ये बच गया उन्नीस, उन्नीस और पांच चौबीस। ऑप्शन कोई सही है? चौबीस गुलाम। तो इस तरह से इसका ऑप्शन हो गया चौबीस गुलाम। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, लोहे के किसी तार का वैद्युत प्रतिरोध आर है, यदि इसकी लंबाई और व्यासार्ध दोनों दुगुने कर दिए जाएँ तो क्या हो जाएगा? तो अगर दोनों दुगना करते हैं उस स्थिति में तो फार्मूला क्या होता है? फार्मूला होता है आर बराबर रो एल अपान ए, ठीक है। और इसे अगर हम व्यास के रूप में देखें तो एल ये pi D square by four हो जाएगा। तो अब क्या कह रहा है कि डी जो है, डी का मान व्यास आर दुगुने कर दिया जाए और लंबाई भी दुगुना कर दिया जाए। तो इस तरह से आप ये देखेंगे कि लंबाई ये हो गई टू एल और व्यास भी दुगुना कर दिया गया तो four D square by four होगा। और इसमें से आप देखें तो टू टू जा फोर हो जाएगा। तो इसका मतलब हो गया कि ये जो टोटल वैल्यू है ये हो गई one upon two rho L upon A, यानी प्रतिरोध जो है आधा हो जाएगा। और विशिष्ट प्रतिरोध यह पदार्थ का गुण होता है इसलिए अपरिवर्तित रहेगा। तो प्रतिरोध आधा हो जाएगा और विशिष्ट प्रतिरोध वही रहेगा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, एक ऊर्जा का स्रोत लोड में स्थिर धारा देगा यदि इसका आंतरिक प्रतिरोध हो। क्या आंतरिक प्रतिरोध हो? तो फार्मूला आप कुछ जानते हैं? चलिए नहीं जानते हैं। आई बराबर ई बटा आर प्लस आर. अगर यहां पर इस आर का मान जो है अगर कैपिटल आर से बहुत अधिक हो जाए तो इस स्थिति में आई बराबर हो जाएगा ई बटा आर, और ई बटा आर होगा तो ये क्या हो जाएगा? यह स्थिर हो जाएगा। इसका मतलब है कि क्या होना चाहिए? लोड के प्रतिरोध से बहुत अधिक होना चाहिए। और अगर लोड के प्रतिरोध से बहुत अधिक होगा तो उस स्थिति में इसका जो, आ, इसका जो लोड होगा उस लोड में धारा जो है वह स्थिर देगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन, पदार्थ बी का विशिष्ट प्रतिरोध पदार्थ ए के विशिष्ट प्रतिरोध से दुगुना है। पदार्थ बी के बने एक वृत्ताकार तार का व्यास पदार्थ ए के बने वृत्ताकार तार के व्यास का दुगुना है। फिर दोनों तारों का प्रतिरोध समान होने के लिए उनकी क्रमशः लंबाइयों का अनुपात एल ए अनुपात एल बी क्या होना चाहिए? तो क्या क्या कह रहा है इसमें? एक तो ये कह रहा है कि रो बी बराबर टू टाइम्स रो ए है और पहले का ये जो दूसरे वाले का व्यास है पहले के व्यास का दुगुना है, ये कह रहा। तो यहां पर अनुपात निकालना है आर के लिए, यानी आर वन बराबर are to. तो इसमें अगर हम ये वैल्यू जब पुट करेंगे rho A L A upon A cross section area और बराबर rho B L B upon A B. अब वैल्यू इसमें पुट कर दीजिए, तो जब वैल्यू पुट कर देंगे तो L A upon L B बराबर rho B upon rho A और into A A upon A B. Value put करिए तो rho B upon rho A ये टू हो गया into A A upon A B ये जो है आर का स्क्वायर हो जाएगा तो वन बाई फोर हो जाएगा, तो दो से ये कट गया तो ये हो गया वन बाई टू। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि इसकी वैल्यू हो जाएगी वन बाई टू। दी गई एक बेलनाकार तार की लंबाई 100 परसेंट बढ़ा दी जाती है। इसके परिणाम स्वरूप व्यास में कमी के कारण तार के प्रतिरोध में परिवर्तन होगा। परिवर्तन होगा मतलब कि कितना घट या बढ़ जाएगा। तो अगर 100 परसेंट बढ़ा देते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हो गया कि जो लंबाई है यह टू एल हो गई, अर्थात एल डैश बटा एल का जो मान है ये टू हो गया, यानी प्रतिरोध कितना बढ़ जाएगा? प्रतिरोध जो है ये एन हो जाता है ना, तो आर का मान जो है आर बराबर होता है एन स्क्वायर, यानी ये डैश, तो ये फोर are हो जाएगा। फोर are का मतलब क्या हो गया कि 400 परसेंट, लेकिन कह रहा है कि कितना बढ़ जाएगा, तो बढ़ने से तात्पर्य क्या है कि फोर are में से आर पहले का है ना तो घट गया, कितना बढ़ा तीन आर, इसका मतलब हो गया कि यह 300 परसेंट जो है बढ़ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 40 का आंसर होगा डी। 100 डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर एक बल्ब के फिलामेंट का प्रतिरोध 100 ओम है। यदि इस, इसका प्रतिरोधकता ताप गुणांक 0.005 पर डिग्री सेल्सियस हो तो इसका प्रतिरोध 200 ओम हो जाएगा कितने ताप पर, यानी फाइंड करना है कि कितने टेम्परेचर पर यह 200 प्रतिरोध हो जाएगा। तो फार्मूला क्या होता है? फार्मूला होता है T two minus T one माने डेल्टा टी बराबर R two minus R one बटा आर वन इंटू अल्फा। ठीक है, अब इससे जो है are to कितना है, are to दो सौ, आर वन सौ, और आर वन यहां हो गया सौ और ये हो गया zero point zero zero फाइव। तो T two minus T one, T two minus T one बराबर ऊपर से हो गया सौ और बटा सौ गुड़े ये पांच और ये हो गया आपका एक लिख करके तीन जीरो, ये इससे कट गया, ये इसे काट दीजिए तो ये हो गया दो सौ, यानी T two minus T one बराबर दो सौ, तो टी टू बराबर दो सौ प्लस टी वन, और टी वन कितना है, टी वन का मान सौ है, टी वन का मान सौ है, कितना हो गया three hundred degree centigrade. Question number बयालीस, एक प्रतिरोधक आर में प्रवाहित होने वाला आवेश क्यू समय टी के साथ क्यू बराबर A T minus B T square के अनुसार परिवर्तित होता है, जहां ए और बी धनात्मक स्थिरांक हैं। आर में उत्पन्न कुल उष्मा है, तो कुल उष्मा कितनी होगी? यह जो है, ये क्वेश्चन जो है, ये इसमें जो है ये पूछा गया क्वेश्चन है। तो Q का मान तो दिया गया यहां पर, और I बराबर होता है dQ by D T, तो इससे जो है जब हम d by D T और ये A T minus B T square इसको सॉल्व करते हैं तो क्या मिल जाता है, ये मिल जाएगा A minus two B T, ठीक है। तो अगर जब I का मान जीरो होगा तो A minus two B T बराबर जीरो, तो इससे मिल जाएगा T बराबर A अपान टू बी, ठीक है। अब H का मान जो है, H बराबर यह लिमिट हो जाएगी जीरो से लेकर के और A upon to be और ये A minus two B T into R D T. अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे आप, सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा आपका A minus two B T, A minus two B T का क्यूब बटा three times minus two B, और इस पर ये लिमिट लगेगी जीरो से लेकर के ए अपान टू बी का। अब इसको आप सिंप्लीफाई करेंगे, ये काम आप खुद करेंगे, तो ये आ जाएगा A cube upon six B. तो इस तरह से ये हमारा आंसर होगा ए क्यूब are, ये साथ में कैपिटल आर भी है ना, इसके साथ ये कैपिटल आर भी लगा हुआ है, तो ये ए क्यूब आर बटा ये, ये आंसर होगा आपका।
क्वेश्चन नंबर तिरालीस, एक तार का प्रतिरोध 50 डिग्री सेंटीग्रेड पर 5 ओम है, 100 डिग्री पर 6 ओम है, तो ज़ीरो पर कितना होगा? ये आपको बताना है कि ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर जो है यह कितना होगा। तो formula R hundred minus R zero बटा R fifty minus R zero बराबर ये सौ माइनस ज़ीरो बटा पचास माइनस ज़ीरो, ये दो आ गया। अब जो है इसको सिंप्लीफाई करिए तो सिक्स माइनस आर ज़ीरो बटा फाइव माइनस आर ज़ीरो बराबर दो, तो कितना हो जाएगा? सिक्स माइनस आर ज़ीरो बराबर पाँच दूना दस माइनस टू आर ज़ीरो, तो टू आर ज़ीरो माइनस ये उधर चला जाएगा, दस में से छः गया चार, तो कितना हो गया? आर ज़ीरो बराबर दस में से छः गया चार ओ, तो ये ऑप्शन हो जाएगा डी। फ्यूज तार का होता है क्या? कम प्रतिरोध व कम गलनांक, कम प्रतिरोध उच्च गलनांक, तो इसका प्रतिरोध कम होता है और गलनांक कम होता है, ये तो आप जानते हैं। इसके बाद है क्वेश्चन नंबर 45, दो वोल्ट विद्युत वाहक बल वाले एक सेल का आंतरिक प्रतिरोध दशमलव एक ओम, इसे तीन दशमलव नौ ओम के प्रतिरोध के साथ जोड़ा जाता है। सेल के सिरों के बीच वोल्टता होगी, कितनी होगी ये आपको बताना है। तो सबसे पहले तो आप इसमें धारा निकाल लीजिए, तो धारा का मान कितना हो जाएगा? धारा का मान हो जाएगा आई बराबर कितना, ई अपान आर, तो दो वोल्ट और बटा आर, आर का मान हो जाएगा टोटल तीन दशमलव नौ और दशमलव एक, तो ये चार हो जाएगा। इसका मतलब हो गया कि यह हो गया दशमलव पांच एम्पियर। अच्छा, अब ये V बराबर E माइनस I R, तो E का मान दो वोल्ट, I का मान दशमलव पांच और R का मान दशमलव एक, तो ये हो गया दो माइनस पांच एकम पांच पॉइंट जीरो फाइव, यानी one point nine five volt, option C.
क्वेश्चन नंबर 46, एक सेल का खुले परिपथ में टर्मिनल विभवांतर 2.2 वोल्ट है, जो सेल को आर बराबर 5 ओम के प्रतिरोधक के साथ जोड़े जाने पर कम होकर 1.8 वोल्ट रह जाता है। सेल का आंतरिक प्रतिरोध आर, ये बताना है आपको कि आर का मान कितना होगा। तो आर के लिए फार्मूला आप जानते हैं, डायरेक्ट फार्मूला आपने एक पढ़ा है कि आर बराबर E minus V upon V और into capital R. Value put कर दीजिए तो दो दशमलव दो माइनस एक दशमलव आठ बटा एक दशमलव आठ और गुणे पांच दिया गया। अब इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, सिंप्लीफाई करेंगे तो आ जाएगा दस बटा नौ। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, एक सामान्य श्रेणी क्रम परिपथ में से पांच एम्पियर धारा प्रवाहित होती है। जब इसमें दो ओम का प्रतिरोध अतिरिक्त जोड़ा जाता है तो धारा घटकर चार एम्पियर हो जाती है। तो परिपथ का आरंभिक प्रतिरोध क्या था, ये आपको बताना है। तो देखिए सप्लाई तो इसमें चेंज हुई नहीं, जब सप्लाई चेंज नहीं हुई तो इसका मतलब है कि उसके सिरे का जो विभवांतर है वह बराबर होगा, अर्थात V बराबर अगर पहले I R था तो अब ये I dash are dash होगा, तो इस हिसाब से हो गया फाइव इंटू are बराबर फोर और आर प्लस टू, दो बढ़ा ना, तो अब ये बन गया फाइव are बराबर फोर are और प्लस एट। अब ये पांच आर में से चार गया तो आर, तो आर बराबर एट ओम, अर्थात आठ ओम प्रतिरोध जो है पहले था। संलग्न परिपथ में ए तथा बी के बीच तुल्य प्रतिरोध होगा, तुल्य प्रतिरोध ए और बी के बीच में, यानी आप देख रहे हैं कि ए और बी के बीच में, तो ए और बी के बीच में कितना दिया है, दस ओम दिया है। एसी के बीच में कितना दिया है, ये एसी के बीच में दिया है दस ओम, और ऊपर वाला जो है ये चार और ये छह श्रेणी क्रम में है, तो ये हो गया चार छह दस, ये भी हो गया दस। अब ये सभी जो है ये ए हो गया और ये बी हो गया, तो कैसे जुड़े हैं, सब समांतर में हो गए। तो एक बटा दस प्लस एक बटा दस प्लस क्या बचा, ए बी, ए बी, छह चार दस और दस दस ये पांच हो गया, पांच पांच दस और फिर इसके श्रेणी में, तो कैसे निकाले आप, तीनों नहीं हुआ, तीनों जो है
तीनों को ऐसे निकालते हैं। ये छह चार दस हो गया, दस और दस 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 का पांच हो गया, पांच और पांच दस, और फिर ये दस के समांतर में। तो इस तरह से ये हो जाएगा आपका आर बराबर प्रोडक्ट अपान सम, तो दस गुणे दस बटा दस प्लस दस, दस दहा में सौ और दस ये बीस हो गया, तो बीस पचे सौ, पांच पांच ओम आ जाएगा इसमें। अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर उनचास, आर ओम के एन प्रतिरोध समांतर क्रम में जुड़ने पर तुल्य प्रतिरोध कैपिटल आर ओम देते हैं। यदि ये प्रतिरोध श्रेणी क्रम में जोड़े जाते हैं तो संयोजन का प्रतिरोध क्या होगा, एन स्क्वायर are हो जाएगा। इसी तरह से है, ये पूछा था ए I P M T 2004 में। एक तार का प्रतिरोध आर ओम है, यदि इसे पिघलाकर इसकी लंबाई खींचकर एन गुना कर दी जाए तो इसका नया प्रतिरोध कितना हो जाएगा, एन गुना कर दिए जाए तो इस स्थिति में क्या होता है, इस स्थिति में होता है कि आर डैश बराबर एन स्क्वायर are, तो एन गुना कर दिया गया, एन गुना कर दिया गया ना, तो सीधे सीधे क्या हो गया, एन स्क्वायर are हो गया। इसका मतलब कि इसका ऑप्शन होगा एन स्क्वायर are. तो ये है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पूरे सोल्यूशन के साथ, इसे अच्छे से आप सभी लोग देख लें, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा।